हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आइए देखते हैं इतिहास का एक और नया प्रैक्टिस सेट। अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम डेली एक नया प्रैक्टिस सेट लेकर आते हैं। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन। प्लासी का युद्ध कब लड़ा गया था? ऑप्शन है तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी, छब्बीस जून सत्रह सौ छप्पन ईस्वी, तेईस जून सत्रह सौ उनसठ ईस्वी, सत्ताईस जून सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी। तो प्लासी का युद्ध तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी को लड़ा गया था। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। बक्सर का युद्ध कब आरंभ हुआ था? तो बक्सर का युद्ध सत्रह सौ तिरासी ईस्वी में, सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में, सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में या पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी में। तो बक्सर का युद्ध सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में आरंभ हुआ था। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दिल्ली का लाल किला किसने बनवाया था? ऑप्शन है हुमायूं, अकबर, शाहजहां या शेरशाह। तो दिल्ली का लाल किला शाहजहां ने बनवाया था। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। शिवाजी के प्रशासन में पेशवा किसे कहा जाता था? ऑप्शन है रक्षा मंत्री को, धार्मिक मामलों का मंत्री, मुख्यमंत्री या न्याय मंत्री। तो शिवाजी के प्रशासन में पेशवा मुख्यमंत्री को कहा जाता था। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारत की प्रथम पूर्णतः रंगीन फिल्म कौन सी थी? ऑप्शन है आन, राजा हरिश्चंद्र, आलम आरा, झांसी की रानी। तो भारत की प्रथम पूर्णतः रंगीन फिल्म झांसी की रानी है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं। वियना सम्मेलन कब हुआ था? ऑप्शन है 1915 ईस्वी, 1820 ईस्वी, 1815 ईस्वी, 1920 ईस्वी। तो वियना सम्मेलन 1815 ईस्वी में हुआ था। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। किस देश को यूरोप का मरीज कहा जाता है? ऑप्शन है फ्रांस को, जर्मनी को, इटली को, तुर्की को। तो तुर्की को यूरोप का मरीज कहा जाता है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जर्मनी का एकीकरण कब पूरा हुआ? ऑप्शन है अठारह सौ उनचास ईस्वी में, अठारह सौ नब्बे ईस्वी में, अठारह सौ सत्तर ईस्वी में, अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में। तो जर्मनी का एकीकरण अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में पूरा हुआ था। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
एक्ट ऑफ यूनियन किस वर्ष पारित हुआ? ऑप्शन है उन्नीस सोलह सौ निन्यानवे में, सत्रह सौ सत्तावन में, सत्रह सौ सात में, अट्ठारह सौ पंद्रह ईस्वी में। तो एक्ट ऑफ यूनियन 1707 ईस्वी में पारित हुआ था। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। बोल्शेविक क्रांति कब हुई? तो बोल्शेविक क्रांति 1917 ईस्वी में हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नई आर्थिक नीति का जन्मदाता था। ऑप्शन है कार्ल मार्क्स, स्टालिन, लेनिन या ट्रॉट्स्की। तो नई आर्थिक नीति के जन्मदाता लेनिन थे। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अप्रैल थीसिस किसने तैयार की? तो अप्रैल थीसिस लेनिन ने तैयार की थी। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। लेनिन ने नई आर्थिक नीति की घोषणा कब की? ऑप्शन है 1935 ईस्वी, 1921 ईस्वी, 1915 ईस्वी, उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी। तो लेनिन ने नई आर्थिक नीति की घोषणा 1921 ईस्वी में की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। लाल सेना का गठन किसने किया था? ऑप्शन है Karl Marx, Trotsky, Kerensky, Stalin. तो लाल सेना का गठन ट्राट ट्रॉट्स्की ने किया था। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत किसने की थी? तो भारत में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत मैकाले ने की थी। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। राजा राम मोहन राय को सरोकार नहीं था। तो राजा राम मोहन राय को संस्कृत की शिक्षा सरोकार नहीं था। जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए कौन सा जनरल उत्तरदायी था? ऑप्शन है general William Bentinck, general Mountbatten, general Dyer, general Dalhousie. तो जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए जनरल डायर उत्तरदायी था। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। प्रथम मैसूर युद्ध किसके बीच लड़ा गया था? ऑप्शन है ब्रिटिश और टीपू सुल्तान, ब्रिटिश और हैदर अली, ब्रिटिश और मीर जाफर, ब्रिटिश और नवाब सिराजुद्दौला।
तो प्रथम मैसूर युद्ध ब्रिटिश हैदर, ब्रिटिश और हैदर अली के बीच लड़ा गया था। सती प्रथा पर प्रतिबंध किसने लगाया था? तो सती प्रथा पर प्रतिबंध लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने लगाया था। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस वर्ष में म्यांमार भारतवर्ष से अलग हुआ था? तो उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में म्यांमार भारतवर्ष से अलग हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ब्रिटिश सरकार ने बंगाल विभाजन को प्रतिष्ठित किस वर्ष किया था? तो 1919 में ब्रिटिश सरकार द्वारा बंगाल विभाजन को प्रतिष्ठित कर दिया गया था। जलियांवाला बाग की दुर्घटना किस सन में हुई? तो जलियांवाला बाग की दुर्घटना 1919 सन में हुई थी। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 1911 तक बिहार निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत था? तो 1911 तक बिहार निम्नलिखित में से बंगाल महाप्रांत के अंतर्गत था। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? तो अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के संस्थापक सर सैयद अहमद थे। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चौरी चौरा कांड किससे संबंधित है? तो चौरी चौरा कांड असहयोग आंदोलन से संबंधित है। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान भारत में लोकप्रिय होने वाला आंदोलन था। तो प्रथम विश्व युद्ध के दौरान भारत में लोकप्रिय होने वाला आंदोलन होम रूल था। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना शहर कौन सा था? तो भारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना शहर हड़प्पा शहर था। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिंधु घाटी के लोग विश्वास करते थे। तो सिंधु घाटी के लोग मातृ शक्ति पर विश्वास करते थे। आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ है। तो आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ श्रेष्ठ या कुलीन है। निम्नलिखित में से किस फसल का ज्ञान वैदिक काल के लोगों को नहीं था? तो निम्नलिखित में से तंबाकू फसल का ज्ञान वैदिक काल के लोगों को नहीं था। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। वैदिक गणित का महत्वपूर्ण अंग है। तो वैदिक गणित का महत्वपूर्ण अंग शुल्ब सूत्र है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। किस वेद में प्राचीन वैदिक युग की संस्कृति के बारे में सूचना दी गई है? तो ऋग्वेद में प्राचीन वैदिक युग के संस्कृति के बारे में सूचना दी गई है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। वेदों की संख्या कितनी है?
तो वेदों की संख्या चार है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ऋग्वैदिक आर्यों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो ऋग्वैदिक आर्यों का मुख्य व्यवसाय पशुपालन था। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ किसे कहा जाता है? तो भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ सामवेद को कहा जाता है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। प्रथम विधि निर्माता कौन है? तो प्रथम विधि निर्माता मनु है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। कृष्ण भक्ति का प्रथम और प्रधान ग्रंथ कौन सा है? तो कृष्ण भक्ति का प्रथम और प्रधान ग्रंथ श्रीमद श्रीमद् भगवत गीता है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऋग्वेद में संपत्ति का प्रमुख रूप क्या है? तो ऋग्वेद में संपत्ति का प्रमुख रूप गोधन है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। पुराणों की संख्या कितनी है? तो पुराणों की संख्या 18 है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वैदिक धर्म का मुख्य लक्षण इनमें से किसकी उपासना था? तो वैदिक धर्म का मुख्य लक्षण लक्षण इनमें से प्रकृति की उपासना था। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो thanks for watching my video. अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.